So guys, OnePlus 7 जो है वो भी लाँच हो चुका है और उसके साथ OnePlus 7 Pro भी लाँच हो चुका है और उसके कुछी तिन बाद Asus ने अपना Asus Zenfone 6 भी लाँच कर दिया था तो यह जो OnePlus 7 Pro है और यह जो Asus Zenfone 6 है वो दोनों ही फोन्स एक दूसर से काफी सिमिलर है लेकिन इन दोनों में काफी सारे डिफरेंसिस भी है तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपको इन दोनों फोन्स में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा इन दोनों फोन्स म इन दोनों ही फोन्स की परफोर्मेंस की या फिर इन दोनों ही फोन्स की स्पीड की तो मेरी सबसे स्पीड के मावले में जो OnePlus 7 Pro है वो ज्यादा बहतर निकल के आएगा Asus Zenfone 6 के कंपैरिशन में क्यूंकि OnePlus 7 Pro है उसमें आपको थोड़ी से बहतर परफोर्मेंस मिलती है मतलब हाड़वेर तो दोनों का से मैं दोनों ही में आपको snapdragon 855 का प्रोसेसर मिलेगा साथ में यह पे दोनों ही फोन्स में आपको 6 और 8GB के रैम वेरेंट्स मिलेंगे हाँ OnePlus 7 Pro में आपको एक और 12GB का भी रैम वेरेंट्स मिलेगा बट मेरे इस सबसे यार आप 12GB के रैम वाला वेरेंट्स लेलो या 8GB के रैम वाला लेलो हमारी पफोर्मेंस पर ज्यादा डिफ्रेंस नहीं आएगा क्योंकि इतनी ज्यादा रैम तो हम यूज भी नहीं करते है शायद बहुत ही कम लोग यूज कर पाते होंगे तो इसलिए मेरे इस सबसे च्छे या 8GB रैम काफी है उससे ज्यादा जरूरत नहीं होते किसी को भी तो इसलिए मेरे इस सबसे रैम के मामले में मैं दूनोई फोन्स को एक्वल गिनूंगा और साथ मैं आपको एसूस का जो 3.0 की स्टोरेज मिलती है जबकि जो एसूस का जैंफोन चीख है उसमें UFS 3.0 स्टोरेज नहीं है और इसका मतलब है कि जो वन प्लस 7 प्रो की स्टोरेज वो अच्छी कॉलिटी की है उसकी रीडिंग और राइटिंग स्पीड बैतर है तो इससे भी काफी डिफरेंस आएग और performance में मेरी सबसे OnePlus 7 Pro बैटर होगा लेकिन इतना ज्यादा भी बैटर नहीं हुआ थोड़ा सा डिफरेंस होगा अगर कोई आप उपन करते हो तो कुछ मिलिसेकंड से जो OnePlus 7 Pro है उसकी ज्यादा जल्दी उपन होगी और कुछ मिलिसेकंड का कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं ह और दोन में आपको रेकार किमेरा मिलेगा एक एक उल्ट्रावाइड केमरा बट्च मिलिसे के लिए उसका जो अल्ट्रावाइड केमरा वह वह 16 MP और यह उसके के उसकेड जैपोंल गेगा जैप्रो की quality की बात करो तो मेरी साथ से यहां पर ठीक है आपको OnePlus 7 Pro में 3 cameras तो मिलते हैं बट यहां पर जो cameras की quality है वो मुझे इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगी हाँ जो primary camera है 48 MP का वो तो अच्छा कसा आपको performance देदेगा लेकिन जो बाकी के दो cameras है जूम वाले और ultra wide वाला वो इतने अच्छे नहीं है काफी मतलब कमजोर है वो cameras और उनका flagship लेवल वाले phone के साथ comparison तो possible है नहीं है आप mid range के साथ comparison करो तब वो थोड़ा सा सही लगता है इतने खराब है वो cameras तो इसलिए Zenfone 6 जो है उसके cameras मुझे जोड़े से ज्यादा बहतर लगे और इसके अलावा अगर बात करें दुनों इफोन के front camera की तो जो oneplus 7 pro का front camera है वो एक 16 megapixel का camera है और वो एक pop-up selfie camera है मतलब वो आपके phone के ऊपर की जो frame है उसमें से बाहर निकलेगा वैसे ही अगर हम बात करें जनफोन 6 की तो उसमें कोई front camera ही नहीं है उसका जो back camera है वही flip होके आपके आगे आ जाता है phone के तो वही आपका front camera है और वही आपका rear camera है दोनों एक ही है cameras तो इसलिए definitely यहाँ पे जो जनफोन 6 है उससे अब ज़्यादा बहतर selfies क्लिक कर पाओगे क्योंकि देखो ओबिशली हर फोन में ऐसा ही होता है जो back camera है वह ज्यादा अच्छा होता है front camera होता नहीं अच्छा होता वैसे ही oneplus 7 pro में भी जो back camera है वह ज्यादा अच्छा है 48 megapixel का है और front camera सिर्फ 16 megapixel का है बट यहाँ पे क्योंकि आपको जैसा इसका back camera है वही इसका front camera है क्योंकि वही flip के आगे आ जाता है तो front camera के मामले में definitely जो जैदा बहतर होगा तो overall अगर आप एक अच्छे camera वाला phone ढून रहे हो फिट जाए बात करो front camera की या rare camera की दोनों ही cases में जो जैदा बहतर होगा oneplus 7 pro के comparison में इसके अलबा अगर screen की बात करें तो यहाँ पे again oneplus 7 pro ज्यादा आगे निकल के आता है क्योंकि एक तो जो screen है वह ज्यादा बड़ी है oneplus 7 pro की oneplus 7 pro में आपको 6.67 inches की screen मिलती है जबकि जनफोन 6 की screen जो है वह 6.4 inches की है इसके अलबा जो oneplus 7 pro की screen है वह कौड hd plus amoled display है जबकि जनफोन 6 की स्क्रीन है वह एक IPS LCD display है तो definitely जो screen है वह ज्यादा बैतर है oneplus 7 pro की और साथ में पर oneplus 7 pro की जो screen है वह आती है 90 hertz के refresh rate के साथ में मतलब जो बाकी normal phone जोते है वह सब 60 hertz के refresh rate के साथ में आते हैं बट यहाँ पर oneplus 7 pro जो है उसमें 90 hertz का refresh rate है इसका मतलब यह कि जब आप कोई games वगए रखी लोगे या कुछ भी scrolling करते होगे अपने phone में तो जो phone है वह ज्यादा smooth चलेगा ज्यादा अच्छे से आपको सब games में movement होते होगे दिखाई देंगे तो इसलिए 90 hertz का refresh rate ज्यादा बेतर होता है और oneplus 7 pro जो है वह एक पहला smartphone है 90 hertz के refresh rate के साथ में आने वाला है जाती है यहां पर जो जैनफोन 6 है वह ज्यादा अच्छा निकल के आता है बैटरी के मामले में क्यूंकि यहां पर एक तो ऑन पेपर भी ज्यादा बड़ी बैटरी आपको जैनफोन 6 में मिलती है जैनफोन 6 में 5000 बैटरी मिलती है जबकि oneplus 7 pro की जो बैटरी है वो सिर्फ 4000 उपर से ज्यादा कंजप्शन होगा तो और भी कम बैटरी लाइफ आपको मिलेगी oneplus 7 pro में जबकि जैनफोन 6 है उसकी बैटरी लाइफ काफी अच्छी होगी अगर आप उसको कंपैर करते हो oneplus 7 pro से तो यह बैटरी के मामले में मैं आपे जैनफोन 6 को वोट दूंगा इसके पीछे की तरफ लगा हुआ होगा जबकि oneplus 7 pro में एक optical scanner है जो आपके phone की screen के निचे लगा हुआ होगा तो अब यहां पे दोनों ही cases में दोनों ही fingerprint scanner के अपने अपने फाइद भी है अपने नुक्सान भी है जैसे जो जैनफोन 6 का capacity scanner है वो फोन के पीछे लगा होगा होता है लेकिन यहां पे टेक्निकली जो जैनफोन 6 का capacitive scanner है वो ज्यादा secure है तो इसलिए दोनों के mix result है अभी आप पे depend करता है कि आपको फोन के पीछे वाला fingerprint scanner चाहिए या phone के screen के नीचे fingerprint scanner चाहिए और अगर हम मुझसे पूछोगे तो मैं तो यही कहूँगा कि मेरे लिए दोनो fingerprint scanner चल जाएंगे मुझे phone के पीछे भी चलेगा phone के screen के नीचे की बीचलेगा मुझे बस वो fingerprint scanner जो है वो secure होना चाहिए और ज्यादा fast होना चाहिए इससे फरक नहीं पड़ता कि वो phone के पीछे की तरफ हो या screen के नीचे हो मुझे दोनों चल जाएंगे और इसके अलाब आप आपको जैनफोन 6 ही खरीदना पड़ेगा क्योंकि oneplus 7 pro के box में भी आपको वो adapter नहीं मिलता है type c2 headphone jack वाला वो भी आपको अलग से खरीदना पड़ेगा तो यहस अगर आप वो खरीदते हो तब ही आप अपने जो normal wire वाले earphones है वो connect कर पा होगी और इसके अलाबा जो oneplus 7 pro है सकते हो तो यह भी एडवांटेज है जैनफोन 6 के खरीदने का लेकिन यह स्टोरेज आपको दो नहीं फोन में 128 और 256GB स्टोरेज के वेरियंट्स मिल जाता है तो मुझे नहीं लगता आपको स्टोरेज को expand करने की जरूरत पड़ेगी लेकिन स्टिल आपको जैनफोन 6 में मि अच्छे नहीं लगेंगे क्योंकि एक तो यह पब्लिक में अटेंशन भी ग्रैप करते हैं तो क्या पता कभी मोटर खराब हो गई तो आपका वन प्लस एन प्रो का कैमेरा बार ही नहीं आएगा या फिर जनफोन 6 का कैमेरा फिलिपी नहीं होगा तो अब यहापे मिक्स्ट आप लोगों के अब यह आप पर डिपेंड करता है कि आपको क्या लगता है मोटर खराब है जो भी हो यह दोनों ही फोन की प्राइजिंग की बात करें तो यहापे जो जनफोन 6 है वह अभी तक उसकी इंडिया प्राइज हमें पता नहीं चली है लेकिन एक्पेक्टेड जो अगर आप उसको इंडिया प्राइजिंग होगी वह 40,000 से ज्यादा होगी और यहापे इसका जो हाइएस्ट विरेंट होगा 8GB RAM और 250 6GB स्टोरेज वाला वह सकता है 50,000 के आजपास हो या उससे कम हो लेकिन यहापे जो 1 प्लस 7 प्रो की प्राइजिंग है वह शुरू होती ह 49,000 से मतलब जहाँ पर हम एक्समेट कर रहे हैं कि जैनफोन 6 की प्राइज खतम होगी वहीं से तो 1 प्लस 7 प्रो की प्राइज शुरू हो रही है और यह आपको इसका जो हाइस्ट वेरेंट है 1 प्लस 7 प्रो का वो है 58,000 रुपीज का तो यहापे प्राइज में बहुत ज्य करता है कि आपको कौन से जीज ज्यादा इंपोर्टेंट लगती है अपने फोन में उसके सब्सक्राइब कर देना चैनल को और मुझे इंस्ट्राग्राम ट्विटर पर फॉलो कर लेना नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है और बस अब मैं में मेरे अगले वीडिय बप्रे जयां उपने ऊट में मुझे हैं झालाई आलाईग्ट लेफयाि इंसे स्चर में में मैं मुझे और यदिय।